पहली बार लड़की देखने गई कोई प्यार में पड़ता है क्या?
हेलो दोस्तों, आज हम दो Movie को आपस में कंपेयर करेंगे, देखेंगे कौन सी Movie सबसे ज़्यादा Best है और लोगों को कौन सी Movie सबसे ज़्यादा पसंद आ रही है। आइए इंट्रो के साथ Video को शुरू करते हैं। पहले नंबर की Movie है हमारी अमेजॉन प्राइम पे आई हुई The Tomorrow War. दो घंटे बीस मिनट की ये Movie आईएमडीबी ने 6.8 की रेटिंग दी है। इस Movie में आपको टाइम ट्रैवल, एलियन और सोल्जर के बीच की लड़ाई देखने को मिलेगी। यह Movie आप अमेजॉन प्राइम से या गूगल से फ्री में डाउनलोड करके देख सकते हैं। लीड रोल में हमें इसमें क्रिस देखने को मिलेंगे। इस बंदे को हम मार्वल और जुरासिक वर्ल्ड जैसी कई मूवियों में देख चुके हैं। कहानी शुरू होती हम देखते हैं दो हज़ार इक्यावन से कुछ लोग 2022 में आए होते हैं और वह बता रहे होते हैं फ्यूचर में उन पे एलियन ने अटैक कर रखा होता है, इसलिए वह पास्ट में आके लोगों से मदद मांगते हैं। फ्यूचर में लोगों की आबादी एलियन अटैक्स के कारण बहुत तेजी से कम हो चुकी है, इसलिए वह पास्ट में आके लोगों से मदद मांगते हैं जंग के लिए। कुछ लोग तो रजामंदी से चले जाते हैं, मगर कुछ लोगों को सरकार जबरदस्ती भेजती है। डैन उन्हीं में से एक इंसान होता है जिसको सरकार जबरदस्ती पकड़ के चेक करके जंग के लिए भेज देती है। उन सबको एक टीम में रखा जाता है और मियामी के एक बीच पे छोड़ दिया जाता है, मगर एक दुर्घटना के कारण टाइम ट्रैवल मशीन सही से काम नहीं करती, जिससे कि कई लोग हादसे से मर जाते हैं। वहाँ पे उन्हें एक साइंस लैब में जाना होता है। वहाँ पे उन्हें साइंटिस्ट की एक टीम को बचाना होता है, मगर वह लोग जब लैब में पहुँचते हैं तो देखते हैं सारे साइंटिस्टों की टीम तो मर चुकी होती है। तभी हेडक्वार्टर उन्हें बोलता है कि लैब से वो जरूरी सामान वापस ले आए। जब वह लोग वहाँ से सारा सामान लेके निकल रहे होते हैं तभी उन पे एलियन अटैक कर देते हैं। उन एलियनों को व्हाइट स्पाइक कहते हैं। तभी वहाँ पे एयरफोर्स अटैक कर देती है और पूरे मियामी बीच को उड़ा देती है, मगर डैन और उसके साथियों को टाइम ट्रेवल से यह Movie देखते समय आपको लगेगा आपने कहीं ना कहीं कभी ना कभी ये Movie पहले देखी हुई है। अगर आप टाइम ट्रैवल पर फोकस करेंगे तो ये Movie आपके सर में दर्द कर देगी, और अगर आप एलियन और सोल्जर के बीच की लड़ाई पे फोकस करेंगे तो ये Movie आपको एक धमाकेदार एंटरटेनमेंट दे जाएगी। अब हम बात करेंगे अपनी दूसरी Movie Haseen Dillruba के बारे में, जो नेटफ्लिक्स पे रिलीज हो चुकी है। दो घंटे पंद्रह मिनट की ये Movie है। आईएमडीबी ने इसे 6.8 स्टार दिए हैं। इस Movie के अंदर कमाल का सस्पेंस भर दिया है। पूरी तरीके से एक रोमांटिक Movie है। इस Movie के लीड रोल में तापसी पन्नू, हर्षवर्धन और विक्रांत देखने को मिलेंगे। इस Movie के अंदर तापसी पन्नू का नाम रानी है, हर्षवर्धन का नाम नील त्रिपाठी है और विक्रांत का नाम रिशु है। कहानी शुरू होती हमें दिखाया जाता है रिशु अपनी माँ लता और पिता बिजराज के साथ ज्वालापुर में रहता है। वह शादी के लिए एक लड़की की तलाश में होता है। उसकी तलाश दिल्ली में आकर पूरी होती है। दिल्ली में उसे एक लड़की मिलती है जिसका नाम रानी होता है। रिशु की माँ लता को पता चल जाता है कि रानी घरेलू लड़की नहीं है, मगर रिशु भैया लड़की के प्यार में तो गिर चुके हैं। वह शादी करेंगे तो उसी से, वरना किसी से नहीं। रिशु और रानी की शादी करा दी जाती है। शादी के बाद रिशु बहुत घबराया हुआ होता है क्योंकि वह शादी को पूरा करने में असफल होता है। रानी तो दिल्ली की एक मॉडर्न लड़की थी जिसको खाना बनाना भी नहीं आता था। रिशु अपनी पत्नी को कहते हुए सुन लेता है रिशु एक अच्छा मर्द नहीं है। रिशु ये सुनकर पूरी तरह टूट जाता है। एक दिन ऋषु का चचेरा भाई नील त्रिपाठी उसके घर पे आता है। यहाँ तक मैंने ये स्टोरी मैंने आपको बता दी है। आगे की स्टोरी जानने के लिए आपको ये Movie देखनी पड़ेगी, क्योंकि इस Movie में एक कमाल का सस्पेंस है। किसने मर्डर किया, कैसे मर्डर किया, इसके लिए ये Movie आपको देखनी पड़ेगी। दोनों मूवियों का डाउनलोडिंग लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप फ्री में वहां से Movie डाउनलोड करके देख सकते हैं। मुझे इन दोनों Movie में से Haseen Dillruba Movie ज़्यादा पसंद आई है। आपको कौन सी Movie पसंद आई, आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। Video अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बराबर में घंटे वाले बटन को दबा दें ताकि आने वाली Video आपको पता चल जाए। Thank you for watching this video.